इस मूवी की शुरुवा चार जुले से होती है जहां हम अमेरिका के एक टाउन को देखते हैं जहां कहीं सारे लोग स्वतंतरता दिवस मना रहे थे जिसमें मार्व नाव का डेटेक्टिव भी शामिल था वो वहां देखता है कि एक चोर बीड का फायदा उटा कर किसी लड़की का परचुरा कर भागने लगता है इसलिए मार्व उस चोर का पीचा करता है लेकिन वो चोर भाग कर एक ड्रेनेज पाइप में गुच जाता है इसलिए मार्व भी उसके पीचे चला जाता है तब आगे वो चोर को डूनने की कोशिश करी ही रहा था कि तभी पीचे से पिगमास पेहना आदमी उस पर हमला करके उसे बेहोश कर देता है अब जब मार्व को होश आता है तो वो खुद को एक रेलवे ट्रैक पर लटका पाता है जहां किसी ने उसकी टंग को दो रोड के बिच फसा दिया था वो हालत समझने की कोशिश करी ही रहा था कि तभी सामने रखी टीवी ओन हो जाती है जिसमें वो ही पिगमास पेहना आतमी एक वीडियो के जरीए उससे बात करने लगता है और उसे बोलता है कि डिटेक्टिव मार्व ने कई बार जूट बोलकर बेगुना लोगों को फसाया है जिसकी वज़े से कई लोग बेवजा जेल की सजा काट रहे है इसलिए अब अगर उसे जिंदा रहना है तो उसे उसकी जीव उखाडनी होगी और अगर वो अगले दो मिनिट में ऐसा नहीं कर पाया तो उस ट्रैक पर चल रही ट्रेन उसे मार देगी यह सुनकर मार घबरा कर कुद को आज़त करने की कोशिश करता है लेकिन सही समय पर वो उस टास को कंप्लीट नहीं कर पाता और वो ट्रेन आकर उसके चीतले उड़ा देती है जिससे उस ट्रैप में सिर्फ उसकी टंग ही रहे जाती है अब अगले सीन में हम डिटेक्टिव जेक को देखते है जो अपने चीफ आफिसर एंजी से बात कर रहा था जहां एंजी ने उसके लिए विल्यम नाम का एक नया पार्टनर चुना था लेकिन जेक अपने साथ कोई पार्टनर नहीं रखना चाहता था क्यूंकि 12 साल पहले जेक एक क्रिमिनल को पकड़ने गया था तब वहां उसने बैक अप भी बुलाया था लेकिन वहां कोई बैक अप नहीं आया इसलिए उसे उस क्रिमिनल से अकेले ही निपटना पड़ा जिसके चक्कर में उसे गोली लग गई और वो मरते मरते बच गया इसलिए अब वो किसी पार्टनर या बैक अप पर डिपेंड नहीं रहना चाहता था लेकिन एंजी उसकी कोई बात नहीं सुनती और विल्लियम को उसका पार्टनर बना देती है अब वो दोनों मिलकर उस जगह आते हैं जहां मार्व की मोथ हुई थी लेकिन मरने वाली की उन्हें वहां कोई पहचान नहीं मिलती क्योंकि मार्व की बाड़ी के तकरिवन 16 टुकड़े हो चुके थे इसलिए वो बाड़ी को लैब में भेच कर पुलिश टेशन आ जाते है जहां जेक के लिए एक कूरियर आया था जिस पर जेक उस पैकेट को खोल कर देखता है में प्ले मी लिखा हुआ पेंडराव मिलता है इसलिए जेक उसे प्ले करके देखता है तो उसे उसमें स्पायरल की फोटो के साथ एक एडे ओ अ मैसेज मिलता है जो था कि मैं पुलिश डिपार्टमेंट को क्लीन करना चाहता हूं क्यूंकि यहां सभी लोग अपनी पावर का गलती इस्तमाल कर रहे है इसलिए मैं अबूने अपने तरीके से ठीक करने की कोशिश करूँगा यहां जेक अल्रेडी जिक्सौ किलर के बारे में जानता था इसलिए यह मैसेज सुनकर वो तुरंट समझ जाता है कि कोई जिक्सौ को फॉलो करके मर्डर्स करने की कोशिश कर रहा है इसलिए वो उस फोटो में दिखने वाली लोकेशन का पता लगा कर अपने पार्टनर के साथ वहां पहुच जाता है जहां इन्वेस्टिकेशन के दोरान उन्हें एक बॉक्स मिलता है जिसमें एक कटिवई जीब और एक पुलिस बैच था अब बैच नंबर और फोरेंसिक रिफोर्ट से उन्हें पता चल जाता है कि मरने वाला आदमी मार्व था जो कि एक पुलिस वाला ही था अब कुछ दिर बाद जेक अपने घर आ जाता है जहां उसकी मुलाकत उसके डैट से होती है और यहां में पता चलता है कि उन दोनों के रिलेशन्स अच्छे नहीं थे दरसल जेक का डैट यानि मार्कस भी एक बहादूर पुलिस ओफिसर था और मार्व उसका अच्छा दोस्त था जिसके मरने की खबर सुनकर वो जेक से मिलने आया था तब जेक उसे बोलता है कि कोई संकी जिकसा को फालो करके लोगों को मार रहा है तब मार्कस उसे सावधान रहने की सला देता है अब अगले सीन में हम देखते है कि जेक और बाकी ओफिसर मिलकर उस killer को पकड़ने का तरीका सोच रहे है तब उने पता चलता है कि मारुक का मडर होने से पहले वो Independence Day की celebration में था जहांसे वो किसी चोर का पीचा करते करते drainage लाइन में चला गया इसलिए फिर से investigate करने दो officer को वहां बेज दिया जाता है जहां कि शौप की camera footage देखकर officer फिच को उस चोर के बारे में कुछ clue मिल जाता है इसलिए वो अपने साथी को पुली स्टेशन में जाने को बोलकर अकिला ही उस चोर को डूरने निकल जाता है लेकिन clue वाले location पर उसे कुछ नहीं मिलता इसलिए वो वापी जाने लगता है कि तभी pig mask पेना killer उसे भी भेवोश कर kidnap कर लेता है अब जब उसकी आग खुलती है तो वो खुद को एक trap में फसा पाता है जहां उसके हाथ किसी तरह के mechanism में फसे थे और उसे एक water tub में रखा गया था तभी सामने रखी टीवी अचानक on हो जाती है जिसमें वही pig mask पेना आदमी सामने आता है और बोलता है कि कुछ साल पहले फिच ने किसी आदमी पर बिनावजा गोली चला कर उसे मार दिया था इसलिए अगर उसे इस trap से आज़ाद वना है तो उसे अपनी उंगलिया उखाडनी होगी और अगर time rate वह ऐसा नहीं कर पाया तो electric current की वज़े से उसकी मोथ हो जाएगी और यहां भी officer फिच उस task को complete नहीं कर पाता और electric current की वज़े से उसकी मोथ हो जाती है इधर मारकस भी उस killer को पकड़ना चाता था इसलिए वो किसी वेराऊच चला जाता है लेकिन वो भी कुछ करे इससे पहले ही वो killer उसे भी किड्नैप कर लेता है इधर जेक खाना लेकर कहर जाता है तो उसे वहां उसके dad नहीं मिलते इसलिए वो उनके लिए थोड़ा परिशान हो जाता है दूसरे दिन station पर फिर से जेक के लिए एक कुरियर आता है और इसमें भी एक पेंट रहे हो था लेकिन इस बार उसमें एक डॉल के साथ वीडियो मैसेज था जो उन्हें बताता है कि उसने आज एक और बैमान ओफिसर को सजा दी है यह सुनकर जेक इस मैसेज में दिखने वाले वीडियो की मदद से उस जगा का भी पता लगा लेता है और जब पुलिस वहाँ पोस्टी है तो उन्हें वहाँ एक कार मिलती है जिस पर एक स्पाइरल का निशान था तब उस कार में उन्हें एक बॉक्स मिलता है जिसमें किसी की कटी हुई उंगलिया थी इसी के साथ उन्हें वहाँ एक बैज भी मिलता है जिससे उन्हें पता चल जाता है कि ओपिसर फिच का भी मर्डर हो गया अब फिच के साथ आई लेड़ी ओफिसर जेक को बता देती है कि फिच उस चोर के पिचे गया था जिसका नाम बेन था इसलिए उन सबी को बेन के उपर शक हो जाता है क्योंकि दोनों मर्डर के साथ कहीं न कहीं उसका तालूक था अब जेक अपने डैड को ढूनने उसके घर जाता है लेकिन वो वहाँ पर भी नहीं था इसलिए वो उसे काफी कॉल करता है लेकिन मारकस फोन भी नहीं उटा रहा था इसलिए उसे उसकी चिंता होने लगती है दूसरे दिन स्टेशन पर फिर से एक कुरियर आता है जो बाकी कुरियर से बड़ा था उसे खोलने पर जेक देखता है कि उस बाक्स में किसी की स्कीन है जिस पर एक टैटो था वो टैटो देखकर जेक तुरन समझ जाता है कि ये विल्यम की स्कीन है क्यूंकि विल्यम के हाद पर भी सेम टैटो था विल्यम का ये हाल देखकर चेक काफी ज़ादा दुकी होता है तबी उन्हें स्कीन के पीछे एक छोटी बोतल मिलती है जिसकी मदद से उसे एक एडरेस मिलता है इसलिए वो सब उस एडरेस पर पहुच जाते है जहां उन्हें बिना स्कीन की बॉडी मिलती है जो विल्यम की ही थी जेक विल्यम की ये हालत देखकर काफी दुकी होता है और तबी इधर हम एंजी को देखते है जो पूली स्टेशन में थी उसे मारकस का टेक्स मैसेज आता है जो उसे कोल्ड केस रूम में जाकर कोई फाइल चेक करने को कहता है इसलिए एंजी कोल्ड के सुरूम में जाती है तबी वहाँ पिगमास पेना किलर उसे भी भेहोश कर देता है अब एंजी को होश आता है तो वह खुद को एक टेबल पर बंदा पाती है जहां उसके चेहरे को कवर किया गया था एंजी को वहाँ एक टेप रेकॉडर भी मिलता है जिसे प्ले करने पर किलर बोलता है कि एंजी ने काफी करफ्ट आफिसर को कवर किया है इसलिए अब अगर उसे इस ट्रैप से निकलना है तो उसे उसका स्पाइनल कॉड काट काटना होगा और अगर वो ऐसा नहीं कर पाई तो उसके चेहरे पर खोलता हुआ वैक्स गिर कर उसकी मोथ हो जाएगी अब एंजी अपने स्पाइनल कॉड को काटने की काफी कोशिश करती है लेकिन तब तक वैक्स गिर कर उसकी मोथ हो जाती है अब जब जेक वहाँ पहुचता है तो उसे एंजी के पोड़ी मिलती है जो काफी खराब हालत में थी उसकी आहालत देखकर उसे अपने डैट की और जादा चिंता होने लगती है इसलिए वो कोल्ड रूम की कैमेरा फुटेज चेक करता है तब वो देखता है कि यहाँ से तेरा मिनिट की फुटेज गायब है और यह काम कोई पुलिस वाला ही कर सकता था तब रेकॉर्ड से उसे पता चलता है कि लास्ट टाइम फुटेज रेटार आपिसर पीटर ने ओपरेट की थी इसलिए जेक तुरंट उसके पाच जाता है लेकिन पीटर वहाँ नहीं था इसलिए जेक वहाँ से निकलने लगता है कि तब वो गिलर उस पर भी हमला करके उसे बेवोष कर देता है अब जब उसे होश आता है तो वो देखता है कि उसे एक हतकड़ी से किसी पाइप से बांदा गया था इसी के साथ उसे वहाँ एक सवा भी मिलता है इसलिए उसे लगता है कि वो सवा उसका हाथ काटने के लिए है और वो अपने हाथ को काटने ही वाला था कि तभी लकी ली उसे वहाँ एक पिन मिलती है जिसकी मदद से वह आजाद हो जाता है अब आगे जाने पर जेक देखता है कि वहाँ एक और विक्टिम है जिसका फेस एक मास्क से कवर किया गया था जेक वह मास्क खाटा कर देखता है तो वहाँ पीटर था जेक उससे NG के murder और camera footage के बारे में पूछता है तब Peter बोलता है कि वो इस बारे में कुछ नहीं जानता तब जेक को वाँ एक tape recorder मिलता है जिसे play करने पर वो killer Peter से बोलता है कि उसने एक बेगोना आदमी को मारा था जो एक corrupt officer के खिलाब गवाई देने वाला था इसलिए अब अगर उसे जिन्दा बचना है तो किसी और को यानि जेक को एक चाबी डूननी होगी जिससे वो आज़ाद हो जाएगा मैसेस खत्म होते ही सामने लगी machine on हो जाती है जो काच की बोतल गिरने पर उसके टुकडे करके सामने फेक रही थी वो काच पीटर की बोड़ी में धस रहे थे इसलिए जेक उसे बचाने की काफी कोशिश करता है और तबी उसे नीचे एक चाबी मिलती है जिससे वो पीटर को आज़ाद तो कर देता है लेकिन तब तक काफी देर हो चुकी थी और काफी काच गुसने की वज़े से पीटर मा मार दिया था इसलिए उसने सभी करप्ट ओफिसर को सजा देने का फैसला किया इसके बाद वो उसे बताता है कि कैसे उसने सभी ओफिसर के मर्डर किये वो जेक को ये भी बताता है कि कैसे उसने अपनी मोत का धिकावा किया उसने एक टेट बाड़ी के उपर अपना टैटो बना के उसे destroy कर दिया जिसकी वज़ेसे सभी officers को लगा कि वो मर चुका है अब Jake उसे अपने dad के बारे में पुछता है तब वो बोलता है कि उसने Jake का phone लेकर मारकस को test किया और warehouse पर बुला लिया और अब वो ऐसे trap में है जिसमें उसे हाओ में लटका दिया है और उसकी body से धीर ब्लड निकल रहा है और जैसे जैसे time pass होगा वो मरता जाएगा ये बोलकर विलम पुलिस को call करता है और बोलता है कि यहां वेरा उसमें एक sunky shooter लोगों पर गोलिया चला रहा है इसलिए जल्दी यहां मदद बेजिए इसके बाद William Jake को उसके dad के पास लेकर जाता है जहां अ शूट करना होगा और अगर उसने William को शूट किया तो मारकस को नहीं बचा पाएगा इसलिए Jake William से वो गन हटा कर गोली उस trap पर चला देता है जिससे मारकस उस trap से छूट जाता है अब पुलिस भी वहां पर पहुच चुकी थी और वो एक cutter से तरवाजा काटनी की कोशिश कर पहुच जाता है जिससे वो trap दोबारा trigger हो जाता है और मारकस फिर से हवा में लटक जाता है अब पुलिस के अंधर आते ही वहां की lights off हो जाती है और ट्रैप setup की वज़े से मारकस के हाथ में एक gun आ जाती है जिससे पुलिस को लगता है कि वो ही shooter है और light off होनी की वज़े से वो मारकस को पहचान नहीं पाते और शूट करके उसे मार देते है ये देखकर जेक काफी गुस्ता होता है लेकिन तब तक विल्यम वहाँ से निकल चुका था और मूवी यही पर खत्म होती है